Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Dev vlog में आप सभी लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। आई होप कि आप सब जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल आप लोग सेहतमंद रहें। और चलिए आप लोगों को आज बिल्कुल एक नई जानकारी देने जा रहे हैं। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और ये जो आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है क्रेन, जो कि mobile crane है और ये AT क्रेन है, यानी AT मतलब all train crane है, जो कि अल्ट्रेन mobile crane है। इसके बारे में मैं कुछ आप लोगों को जानकारी देने वाला हूं और इसका मैं फुल जानकारी दूंगा, पर इस वीडियो में नहीं। आप लोगों को इस वीडियो में जो मेन है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूं और इसके बाद से जो भी नेक्स्ट वीडियो अब हमारा कंटिन्यू रहेगा। बहुत दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रहा था कुछ कारणवश, लेकिन अब आप लोगों को हमेशा जानकारी मिलते रहेगा और नई नई आप लोगों को बिल्कुल दिखाते हैं मशीनें। और जो mobile crane है ये बिल्कुल जनरेशन फोर है, ये बी एस फोर है, जिसके बारे में आप लोगों को ये अल्ट्रेन का क्रेन है, इसके बारे में पूरा फुल फंक्शन ऑपरेटिंग से लेके आउट रिगर तक का, पूरा जग का काउंटर वेट लगाने तक का सारा आप लोगों को इसका जितना भी कंप्यूटर सेटिंग है सब कुछ आप लोगों को मिलने वाला है बहुत जल्द। तो जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों वो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन पे जाके बेल ज़रूर बजा दें ताकि आप लोगों को मेरा नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और आप तो देखिए बिल्कुल जो सामने दिख रहा है आपको पीला कलर का क्रेन, ये देखिए XCA100H जो कि इसका मॉडल है और ये एक्स सी एम जी का क्रेन है, अल्ट्रेन क्रेन है, जो एक्स सी एम जी का क्रेन है, शॉर्ट में उसे AT बोलते हैं। आपको मैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। और देखिए ये फुल ऑटोमेटिक है और इसका गियर भी ऑटोमेटिक है और इसका पूरा ऑपरेटिंग केबन से लेके आप लोगों को बिल्कुल जो ड्राइविंग केबन तक का आप लोगों को पूरा फंक्शन मैं बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को मिलेगा। और देख लीजिए आपको कहीं भी इसका men switch दिखाई दे रहा है, कहीं भी आप खोजते रहेंगे इस क्रेन में, इसको ऐसे जगह दिया हुआ है जहां से बहुत मुश्किल से ढूंढने पे मिलेगा और बाहर कहीं आपको नज़र नहीं आएगा। आप चारों तरफ पूरे क्रेन पे घूम लेंगे लेकिन आपको नज़र नहीं आएगा कि इसका men switch कहाँ पे है। कटआउट जो है मेन बैटरी का जो सप्लाई पूरा क्रेन में जाता है, तो बिल्कुल आप कहीं भी ढूंढेंगे ना, देख लीजिए पूरे कहीं भी आपको बाहर से कहीं से भी नहीं और क्रेन के अंदर भी कहीं भी दिखाई नहीं देगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि ये है कहाँ पे। आप ये राइट साइड में देखिएगा, ये जो दो टायर है, तो अगला टायर छोड़ के पिछला टायर के बिल्कुल देखिए सामने एकदम, तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल यहाँ पे है जो स्विच दिखा आपको।
स्विच है। इसको देखिए इस तरह से करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा, इस तरह से करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। तो इस तरह से ये ऑन हो जाएगा और इस तरह से ऑफ हो जाएगा। तो।
तो ये बिल्कुल ड्राइविंग जिधर आप ड्राइव करते हैं उसका दूसरे साइड पे है, यानी कि राइट साइड पे, क्योंकि बाहर तो लेफ़्ट साइड ही ड्राइविंग होता है, जितने भी गल्फ में है क्रेन तो लेफ़्ट साइड से ही ड्राइविंग होता है। तो ये राइट साइड में आप बिल्कुल दूसरे चक्के के बीच एकदम ऊपर देखेंगे, यानी कि छत के ऊपर में, यानी कि जहाँ पे दिखता नहीं है बिल्कुल ऊपर देखिए, बिल्कुल इसका जो बॉडी है बिल्कुल उसके ऊपर में एकदम दिया हुआ है जो men switch है। वहाँ से अगर ऑफ रहेगा तो आप पूरा ढूंढते रह जाएंगे, क्रेन चालू नहीं होगा और ना ही कुछ होगा। तो आपको वहाँ से पहले ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद ही क्रेन चालू होगा। तो आप लोगों को इसका पूरा फुल जानकारी मिलेगा। और देखिए यहाँ पे पैनल बोर्ड है जहाँ से हम आउट रिगर निकालते हैं, आउट रिगर निकालते हैं बिल्कुल यहाँ पे है। और इसके बारे में ही आप लोगों को बिल्कुल पूरा बताया जाएगा किस तरह से कौन सा स्विच क्या काम में आता है और कौन सा स्विच किधर है। दोनों तरफ इसका पैनल बोर्ड रहता है, क्योंकि एक साइड से आउट रिगर दो ही निकलता है, एक साइड ही निकलेगा, दूसरे साइड का नहीं निकलेगा। आप एक साइड से बंद कर सकते हैं, सारा आउट रिगर बंद कर सकते हैं, यानी कि उठा सकते हैं सिर्फ चारों, लेकिन जो आप आउट रिगर है उसका जो जक है वो उठा सकते हैं सिलेंडर, लेकिन आप बंद नहीं कर सकते एक साइड से। दो दो ही करके बंद करना होगा और दो दो करके निकालना ही होगा। लेकिन आप सिलेंडर अगर चाहेंगे तो एक साथ में चारों डाउन भी कर सकते हैं और एक साथ में चारों उठा भी सकते हैं। तो आपको इसके बारे में भी फुल जानकारी मिलने वाला है बहुत जल्द, और एक एक स्विच के बारे में और एक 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 इसका जितना भी जानकारी है किस तरह से बंद किया जाता है, किस तरह से निकाला जाता है, तो आप लोगों को बहुत जल्द मिलने वाला है। तो आप लोग कंटिन्यू मेरे चैनल पे बने रहें ताकि आप लोगों को बिल्कुल अब न्यू न्यू कंटेंट मिलेगा और नया चीज़ कुछ सीखने को मिलेगा। अब हमेशा आप लोगों को मिलेगा, इसलिए आप लोग मेरे चैनल पे हमेशा बने रहें। और Dev Vlog चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, लाइक नहीं किए हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर करें ताकि आप लोग के सहारे किसी और को भी देखने को मिल जाए या तो सीखने को मिल जाए। तो अगर जितना हो सके अपने सर्कल में आप लोग शेयर ज़रूर करें ताकि इससे जानकारी और भी सभी लोगों को मिल जाए। तो चलिए फिर चलते हैं आगे। और देखिए ये बिल्कुल आगे आपको दिखाते हैं, ये दूसरे साइड में भी है। ये तो एक साइड का हो गया आपका, जो कि
जो कि ये लेफ़्ट साइड में है। और चलिए आपको राइट साइड का दिखाते हैं।
इसका दूसरे साइड भी है, चलिए आपको चल के दिखाते हैं। और दूसरे साइड में भी इसका पैनल बोर्ड सेम इसी तरह का आपको देखने में लगेगा, बिल्कुल इसी तरह का रहता है उधर भी। लेकिन वहाँ से भी आपको बताएं कि आउट ट्रिगर आप इधर से भी दो ही निकाल सकते हैं। तो यहाँ से भी आप देखिए बिल्कुल उसी तरह का है, लेकिन यहाँ पे यही है, देखिए यहाँ से स्टार्ट होगा, उसके बाद से जो भी है आपका इसका भी वही सिस्टम है, एक साइड से आप दो ही निकाल सकते हैं।
इसका पूरा बिल्कुल विस्तार से आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से बताया जाएगा, जो कि एक बार में आप लोगों को समझ में आ जाए, इस तरह से मैं बनाने का कोशिश करूँगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग बिल्कुल मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें जो ना किए हों।
Audio Jungle.